नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं सुपर सिक्स, मैं हूं आपके साथ ऋतु ज्ञानवानी। आज सुपर सिक्स में बात होगी मंत्री जी के ज्ञान की। बताएंगे किस मंत्री ने शराब छोड़ने के लिए ज्ञान दिया, बातें की, घर पर दारू लाने की सलाह दी, दिल्ली से लेकर जबलपुर तक क्यों डरा रहे हैं एयरपोर्ट, ये भी बताएंगे। जानेंगे कहां नीलोफर बन गई निकिता और रहमान बने हीरा लाल। बात रील के शौक की भी होगी, बताएंगे कहां रील के चक्कर में पुलिस ने किया गिरफ्तार। बदमाशों ने कहा कि बीच सड़क पर पिटाई कहां पर की और कहां अब सरकारी स्कूलों में मिल रही बस की सुविधाएं, ये भी जानेंगे। शराब छोड़ना है तो घर में लाकर पैग बनाइए, क्या ऐसी सलाह आपने कभी सुनी है? एमपी के मंत्री ने यह सलाह दी है, कहा है कि शराब छोड़ना है तो घर से घर ले जाकर पत्नी के सामने पीजिए। मंत्री के इस अजब सलाह पर सब हैरान हैं और अब इस पर सियासत भी शुरू हो चुकी है। देखिए।
सब व्यवस्थित वायरिंग ऐसे करना कि जल्दी ना दिखे।
माता बहनें चाहें
दूसरा
कि मेरा पति दारू ना पिए, आप तो ले आओ और खाना खाओ, मेरे सामने पियो।
दूंगा, अभी एक काम करना कि बाहर निकलोगे ना तो
सुनिए आपने मंत्री जी की सलाह। शराब छोड़ने के कई तरीके आप भी जानते होंगे, लेकिन ये सलाह अनोखी है। शराब घर पर लाओ और पत्नी के सामने बैठकर पियो, ऐसी सलाह शायद ही कभी सुनी होगी आपने। और सलाह देने वाले भी कोई आम शख्स नहीं है, एमपी के मंत्री Narayan Singh Kushwah हैं ये। मंत्री जी नशा मुक्ति कार्यक्रम के दौरान बोल रहे थे। इस दौरान इन्होंने शराब छोड़ने का ऐसा तरीका बताया कि सब हैरान हैं। आप भी सुनिए मंत्री जी का ज्ञान।
ये सबसे बड़ा इसमें योगदान है घर की माता और बहनों का।
और नीचे शॉर्ट सर्किट और एग्जॉस्ट फैन के सब व्यवस्थित वायरिंग ऐसे करना कि जल्दी ना दिखे।
जो माता बहनें चाहें
दूसरा,
कि मेरा पति दारू ना पिए,
उसको सबसे पीछे वाले रूम में रखना, उसका गद्दा करवाना पड़ेगा।
पहले तो उसे इस तरीके से बताएं कि आप बाजार में कहीं मत पियो, जो
अभी वो आके मैं देख लूँगा। अभी एक काम करना कि बाहर निकलोगे ना तो साइड
आप तो ले आओ और खाना खाओ, मेरे सामने पियो।
मंत्री ने पत्नियों को नसीहत देते हुए कहा कि पति से घर पर शराब पीने को कहें। उन्होंने कहा कि ऐसा करने से शराब पीने की लिमिट कम होगी और शर्म से पति शराब पीना भी छोड़ देंगे। Narayan Singh Kushwah का कहना था कि हमने कई उदाहरण देखे हैं जब पति ने ऐसा करने पर शराब छोड़ दी। मजाक के अंदाज में उन्होंने कहा कि पतियों में बेलन का डर होता है।
से जो गया। वहाँ से जाना और देखना ये जो आगे की तरफ टीन सेट खड़ा ना, पीछे ओपन वायर गए हैं दो चार, वो देखना वो क्या है, उनको भी व्यवस्थित।
सामने पिएंगे उनकी लिमिट कम होती जाएगी, धीरे धीरे वो बंद के कगार पे आ जाएगा। उसे शर्म ये आएगी कि मैं अपनी पत्नी या बच्चों के सामने शराब पी रहा हूँ।
अब मंत्री जी ऐसी सलाह दें और सियासत न हो, ऐसा कैसे हो सकता है? congress ने कहा कि शराबबंदी की जगह घर में पुरुषों को शराब पिलाने की सलाह महिला हिंसा को बढ़ावा देने वाली है। पुरुष घर में पिएंगे तो महिलाओं को पीटेंगे। मंत्री महिला विरोधी है।
देखिए, मैं तो मंत्री जी को ये सलाह देना चाहती हूँ कि यदि आप नशा मुक्ति करना चाहते हैं तो इस तरह की सलाह देकर महिलाओं को आप घरेलू हिंसा को बढ़ावा दे रहे हैं। तो मंत्री जी का ये जो बयान है बहुत ही अजीबोगरीब बयान है और मुझे लगता है कि उन्हें इस बयान को वापस लेना चाहिए, महिलाओं से माफ़ी मांगना चाहिए।
घर में पत्नी के सामने बैठकर शराब पीना, शराब छोड़ने का ये तरीका अनोखा है। अगर सरकार चाहे तो शराबबंदी कर सकती है, लेकिन यहां तो मंत्री लोगों को शराब घर तक लाने के लिए कह रहे हैं। मंत्री जी का ये ज्ञान वाकई अद्भुत है। Bureau report, news 18।
Airport ऐसी जगह होती है जहां सुरक्षा के तमाम इंतजामात होते हैं, लेकिन दिल्ली से लेकर जबलपुर तक एयरपोर्ट पर ऐसी बदइंतजामी देखने को मिली है कि सब हैरान हैं। जबलपुर में एयरपोर्ट पर छज्जा गिरा था और अब दिल्ली में एयरपोर्ट की छत गिर गई। हादसे में एक की मौत भी हो गई। देखिए,
जबलपुर के डुमना एयरपोर्ट की इन तस्वीरों ने सबको हैरान किया था। एयरपोर्ट के ड्रॉप एंड गो जोन के ऊपर लगा शेड एक कार के ऊपर गिर गया था। लेकिन अब जो घटना सामने आई है उसने एयरपोर्ट की सुरक्षा पर सवाल खड़े कर दिए हैं। दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के टर्मिनल 1 पर एक बड़ा हादसा हो गया। टर्मिनल 1 की छत का एक हिस्सा टूटकर गिर गया। हादसे में अब तक एक शख्स की मौत हो गई और 8 लोग घायल हुए हैं। बताया जा रहा है कि भारी बारिश के बीच टर्मिनल 1 पर गाड़ियों की लाइन लगी थी, तभी पार्किंग की छत गिर गई और कई गाड़ियां इसकी चपेट में आ गई।
दिल्ली स्थित आईजीआई एयरपोर्ट के टर्मिनल 1 पर आज सुबह में एक बड़ा हादसा हुआ और हादसे की वजह से एक शख्स की मौत हो गई और 8 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। इस वक्त मैं घटनास्थल पर हूं और घटनास्थल पर दिखा सकता हूं कि ये डिपार्चर है, डिपार्चर वाला जो टर्मिनल है वो है और ठीक ऊपर में आप देख सकते हैं जो एक बड़ा सा हिस्सा टूट करके नीचे गिरा है। हालांकि ये जो हिस्सा है ये पुराना, बहुत काफ़ी पुराना हिस्सा था और यहाँ पर जिस तरह से पानी आज काफ़ी ज़्यादा बारिश हो रही थी, बरसात की वजह से ऐसा माना जा रहा है कि वो हिस्सा टूट करके नीचे गिरा है।
एयरपोर्ट पर हादसा हुआ तो नागरिक उड्डयन मंत्री राम मोहन नायडू ने एक्शन में आने में देर नहीं की। आनन फानन में मंत्री ग्राउंड जीरो का निरीक्षण करने पहुंचे। हादसे के पीड़ितों के लिए मुआवजे का ऐलान कर दिया, साथ ही मामले की जांच के आदेश भी दिए।
T1 कल तक हम पूरी तरह से इंस्पेक्शन करवाएंगे। अभी तो पूरा इवैक्यूएट कर दिया है, कोई आदमी नहीं है अंदर, तो पूरा बिल्डिंग का इंस्पेक्शन पूरी तरह से होगा, उसके लिए थोड़ा टाइम लेंगे। तो इसलिए जब तक ये बंद है अभी T2 और T3 से उनके ऑपरेशंस चालू होंगे उधर से।
क्या राष्ट्रव्यापी अब ऑडिट भी इस तरह के मेजर एयरपोर्ट जहाँ है, जहाँ हेवी जी।
हाँ, मैंने बोला है कि बाकी जगहों पे भी जहाँ पे इस तरह के स्ट्रक्चर्स होंगे उसके ऊपर भी एक बार देखेंगे, क्योंकि मानसून का भी टाइम है, तो ज़रूर सेफ्टी के हिसाब से वो निर्णय भी हम करेंगे।
गुरुवार को जबलपुर के डुमना एयरपोर्ट में तेज बारिश के चलते एयरपोर्ट के ड्रॉप एंड गो जोन के ऊपर लगा शेड गिर गया, जिसमें नीचे खड़ी सरकारी गाड़ी बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई। गनीमत ये रही कि कार में उस वक्त कोई नहीं था, जिससे जनहानि का नुकसान नहीं हुआ। इस घटना के बाद एयरपोर्ट में हुए करोड़ों रुपए के निर्माण को कटघरे में खड़ा कर दिया है। फिलहाल टर्मिनल 1 से जाने वाली सभी उड़ानें रद्द कर दी गई हैं। दिल्ली से लेकर जबलपुर तक एयरपोर्ट पर हुए हादसों ने कई सवाल खड़े किए हैं। एयरपोर्ट में निर्माण में करोड़ों अरबों रुपए खर्च किए जाते हैं, लेकिन इसके बाद भी कहीं छत गिर रही है तो कहीं छज्जा, लोगों की जान तक जा रही है। Bureau report, news 18।
Indore में 20 से ज्यादा लोगों ने घर वापसी की है, सनातन धर्म को अपनाया। नीलोफर निकिता बन गई। खजराना गणेश मंदिर में मंत्रोच्चार के बीच इन्होंने हिंदू धर्म अपनाया। देखिए।
नीलोफर अब निकिता है, अंजुम आरती बन गई है, रहमान अब हीरालाल हैं। इन्हीं की तरह इंदौर में 20 से ज्यादा लोगों ने सनातन धर्म को अपनाया, घर वापसी की है। खजराना गणेश मंदिर में पूजा का आयोजन किया गया, जहां सभी ने हिंदू धर्म अपनाया। इन तस्वीरों को देखिए, मंत्रोच्चार के बीच ये सभी सनातन अपना रहे हैं। इस दौरान हिंदू संगठन के लोग भी मौजूद रहे। हिंदू धर्म को अपनाने वालों का नामकरण भी किया गया, इन्हें नया नाम दिया गया। बताया जा रहा है कि धर्म परिवर्तन करने वाले सभी लोग इंदौर, देवास, मंदसौर और धार जिले के रहने वाले हैं। सनातन धर्म से प्रभावित होकर इन लोगों ने हिंदू धर्म अपनाया है। बताया ये जा रहा है कि कानूनन धर्मांतरण के लिए इन लोगों ने कलेक्ट्रेट में आवेदन भी दिया था, जिसके बाद ये आयोजन किया गया।
उनके तहत उनकी इच्छा और उनकी आस्था के प्रति हम लोग सब साथ में खड़े हुए और घर वापसी हुई। और खजराना मंदिर चूँकि श्री गणेश जी जो है उन्होंने यहाँ आके गणेश जी के मंदिर पे माथा टेका और विधिवत रूप से अंतरात्मा से उन्होंने पुनः अपने घर में वापसी करते हुए हिंदू धर्म को अपनाया।
धर्मांतरण पर हिंदू संगठन ने कहा कि जिन लोगों ने अपना धर्म बदला है वो कई सालों से मंदिर जा रहे थे। उन्होंने घर वापसी का आग्रह किया था, जिसके बाद उनकी इस इच्छा को देखते हुए कार्यक्रम का आयोजन किया गया। Bureau report, news 18, Madhya Pradesh, Chhattisgarh.
Reel का शौक कई बार भारी पड़ जाता है। यूपी के बुलंदशहर में कुछ यूट्यूबर रील बना रहे थे, लेकिन रील के चक्कर में जेल चले गए। आखिर रील ने जेल कैसे पहुंचाया, आइए जानते हैं।
बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान की फिल्म जवान के लुक को दोहराना यूट्यूबर्स को भारी पड़ गया। ये यूट्यूबर बाजार में जवान के लुक में रील बना रहे थे, जिससे लोगों में भगदड़ मच गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने 6 यूट्यूबर्स को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया और उनकी सारी एक्टिंग फेल हो गई। पुलिस ने बताया कि आरोपी बाजार में दहशत फैलाने का काम कर रहे थे। बता दें कि यह मामला उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जिले की डिबाई कोतवाली का है। शाहरुख खान के जवान लुक की तरह ही यूट्यूबर भी सड़क पर एक्टिंग कर रहे थे। वे सिर और मुंह पर खून जैसे रंग से सनी पट्टी बांध हाथों में डंडे लेकर रील बना रहे थे, जिससे बाजार में दहशत फैल गया। इस दौरान किसी ने पुलिस से इसकी शिकायत दे दी। इसके बाद स्थानीय पुलिस ने पूरे बाजार में घूम घूम कर रील बना रहे सभी यूट्यूबर्स को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार आरोपियों की पहचान शिवा कुमार, रॉबिन कुमार, कुशल कुमार, अंकुश मीना, अमन कुमार और सचिन मीणा के रूप में हुई। सोशल मीडिया पर रील बनाकर पल भर में फेमस होने के चक्कर में यूट्यूबर्स ने सिर, चेहरे और हाथ पर लाल रंग की पट्टियां बांध रखी थीं। वे ये दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि वे लहूलुहान हैं। साथ ही यूट्यूबर हाथ में डंडे भी लिए हुए थे।
दिल्ली में बारिश के चलते बेहद परेशान करने वाली तस्वीरें सामने आई हैं। पानी में यात्रियों से भरी बस फंस गई। यात्रियों को बड़ी मुश्किल से बाहर निकाला गया।
आजाद मार्केट का अंडरपास दरिया बनी दिल्ली की सबसे खौफनाक तस्वीर, जहां पूरी की पूरी बस पानी में समा गई। तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि जब पानी में बस डूबी होगी तो बस में बैठे यात्रियों की स्थिति कैसी रही होगी।
दो बसें इस अंडरपास में फंसी हुई हैं और लोग बस के छत पर हैं। कई घंटों के बाद रेस्क्यू की टीम पहुंची। देखिए पानी में डूबी बस से रस्सी के सहारे लोगों को किस तरह से निकाला जा रहा है। रस्सी के एक छोर को बस से बांधा गया है और दूसरी छोर को ऊपर जेसीबी से बांधा गया है। इसके बाद रेस्क्यू टीम बस में लोगों तक ट्यूब लेकर पहुंची और फिर शुरू हुआ रेस्क्यू ऑपरेशन। एक एक कर लोगों को ट्यूब और रस्सी के सहारे बस से निकालकर पानी से भरे अंडरपास से बाहर निकाला गया। लोगों को पानी से निकालने का काम करीब घंटे भर चला। इसके बाद सभी लोगों को सुरक्षित निकाला गया। हालांकि ये सिर्फ आजाद मार्केट इलाके की तस्वीर नहीं है। मूसलाधार बारिश ने दिल्ली के ड्रेनेज सिस्टम और सभी तैयारियों की पोल खोल कर रख दी है। वहीं जलभराव के कारण जगह जगह लोग ट्रैफिक जाम में फंसे हुए दिखे। ये रोहिणी मेट्रो स्टेशन के पास की तस्वीर है, जहां बारिश की वजह से सड़क धंस गई और उसमें पूरी कार समा गई। सड़क में समाये इस कार को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि दिल्ली सरकार ने बारिश के लिए कितना इंतजाम किया है। बाकी सब राम भरोसे तो चल ही रहा है। Bureau report, news 18।
Mission Gaganyaan के तहत भारत पहली बार अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजने जा रहा है और इनकी री एंट्री के लिए जिन पैराशूट का इस्तेमाल किया जा रहा है उन्हें फिरोजाबाद में तैयार किया जा रहा है।
भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो मिशन गगनयान की तैयारियों में जुटा हुआ है। गगनयान देश का पहला मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन है, जिसके तहत 4 अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में ले जाया जाएगा। उन्हें 400 किलोमीटर की पृथ्वी की कक्षा में ले जाया जाएगा, फिर वापस धरती पर लाया जाएगा। मिशन के लिए फिरोजाबाद के हजरतपुर में खास पैराशूट तैयार किए जा रहे हैं। ये पैराशूट आयुध उपस्कर निर्माणी तैयार कर रहा है। इन पैराशूट के जरिए अंतरिक्ष यात्रियों की धरती पर सॉफ्ट लैंडिंग करवाई जाएगी। ये पैराशूट एकदम सुरक्षित माने जाते हैं। इनसे पृथ्वी पर लैंडिंग करने में न केवल मदद मिलेगी बल्कि कोई जनहानि भी नहीं होगी। वहीं फिरोजाबाद में इन पैराशूट को तैयार कर जल्द ही इसरो को सौंप दिया जाएगा। नायलॉन टेक्नोलॉजी से इन पैराशूट को तैयार किया जा रहा है। अभी तक भारत में इस तरह के पैराशूट का किसी भी मिशन में इस्तेमाल नहीं किया गया है। गगनयान के जरिए अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में जाएंगे और उनकी री एंट्री के लिए इन पैराशूट को तैयार किया जा रहा है। पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में आने के बाद अंतरिक्ष यात्रियों की लैंडिंग फिरोजाबाद में बनने वाले इन पैराशूट के जरिए ही की जाएगी।
इस गवर्नमेंट का सबसे एम्बिशियस प्रोजेक्ट गगनयान के पैराशूट्स हम बना रहे हैं। गगनयान मिशन में हम एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में ले जाएंगे। प्रथम बार भारतीय एस्ट्रोनॉट्स स्पेस में जाएंगे। उनकी री एंट्री जब अर्थ के एटमॉस्फेयर में होगी वो आयुध निर्माणी हजरतपुर के पैराशूट्स के थ्रू होगी। ये पैराशूट सभी पैराशूट्स की श्रेणी में सबसे उच्च स्तर की पैराशूट होती है।
अभी तक तैयार होने वाले सभी पैराशूट्स में ये सबसे हाई क्वालिटी के पैराशूट्स तैयार किए जा रहे हैं। पैराशूट के बनने के बाद इनकी क्वालिटी को 3 एजेंसियां चेक करेगी। यहाँ 14 पैराशूट सेट बनाए जा रहे हैं। हर सेट में 8 पैराशूट होते हैं और ये सभी फिरोजाबाद में ही बनाए जा रहे हैं। ये सभी पैराशूट अगले 3 महीने में बनाकर इसरो को दे दिए जाएंगे। इन पैराशूट्स को स्पेस री एंट्री पैराशूट के नाम से जाना जाता है। अंतरिक्ष से जो कैप्सूल नीचे आता है वो हाई स्पीड से आता है, जिसके घर्षण के कारण उसमें हीट जनरेट होती है। इसके लिए इन पैराशूट्स में हीट रेजिस्टेंट नाइलॉन 66 फैब्रिक का इस्तेमाल किया गया है। इसके अलावा इन पैराशूट्स में स्पेशल टिप्स भी प्रयोग किए गए हैं, जिनके कारण अंतरिक्ष यात्रियों को पूरी तरह सुरक्षित धरती पर उतारना संभव हो पाएगा।
इस पैराशूट में चूंकि कैप्सूल जो स्पेस से नीचे आएगा वो बहुत हाई स्पीड से आता है और अर्थ के एटमॉस्फेयर में घर्षण से इसमें बहुत हीट जनरेट होती है, तो हीट रेजिस्टेंस नाइलॉन 66 फैब्रिक इसमें यूज हुआ है। उसके साथ ही इसमें स्पेशल टेप्स यूज हुए हैं, जिसके कारण हम जो है इस पैराशूट के थ्रू सुरक्षित अपने हिंदुस्तानी एस्ट्रोनॉट्स को धरती पर उतार पाने में सक्षम हो पाएंगे।
अभी तक ये टेक्नोलॉजी केवल अमेरिका, रूस और चीन के पास थी, लेकिन अब भारत भी उनकी बराबरी कर सकेगा और जल्द ही इन पैराशूट्स को इसरो को सौंप दिया जाएगा। News18 के लिए देवेंद्र सिंह चौहान।
अब आपको ग्वालियर की तस्वीरें दिखाते हैं कि यहां बदमाश किस कदर बेखौफ हो चुके हैं, कैसे बदमाश सड़क पर आतंक मचा रहे हैं। ये तस्वीरें देखिए, बदमाश युवक की दिन दहाड़े पिटाई कर रहे हैं। घटना फूलबाग इलाके की है। युवक की पिटाई कर रहे हैं बदमाश, उसके दोस्त ही बताए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि शराब के नशे में इन्होंने युवक की पिटाई की और पीटने के बाद बाइक पर बिठाकर ले गए। बेखौफ बदमाशों का आतंक आप देख रहे हैं कि किस तरह से सड़क पर युवक के साथ मार पिटाई ये लोग कर रहे हैं और उसके बाद युवक की पिटाई कर करके उसके बाद गाड़ी पर बिठा करके उसको ले जाते हैं। फिलहाल ये पूरा वीडियो अब सामने आया है, संज्ञान में लिया जाएगा। देखने वाली बात होगी कि किस तरह की कार्रवाई की जाती है।
मध्य प्रदेश की मोहन सरकार की पहल का असर दिखने लगा है। प्रदेश में अब सरकारी स्कूलों के बच्चों को बस की सुविधा मिलने लगी है। गौरतलब है कि सीएम राइज स्कूलों में पढ़ने वाले पहली कक्षा से 12वीं तक के छात्र छात्राओं को बस की सुविधा मिलने लगी है। खंडवा जिले में सरकारी स्कूलों से छात्रों को लाने और ले जाने के लिए 50 बसें आवंटित की गई, जिनमें से ज्यादातर स्कूलों को बसें मिल गई हैं, जबकि बाकी बचे कुछ स्कूलों को जल्द ही बसें मिलने वाली हैं, जिसको लेकर सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे काफी खुश हैं।
कैमरा लगा हुआ है। तो ये बटन दबा दें, कंपनी पे पता चल जाता है। अरे तो कहीं कहीं को तो ये बटन दबा दें, कंपनी पे पता चल जाता है।
कुल मिला के पूरे 8 सीएम राइज स्कूल खुले हैं शासन के स्तर से और वो सारे स्कूल हमारे पिछले 2 सालों से चल रहे हैं। और इस वर्ष जो है सभी सीएम राइज स्कूलों को बसों की सौगात मिल गई है और करीब 50 बसें जो है पूरे इन 8 स्कूलों में आई है। कुछ स्कूलों में आ गई, कुछ में भी आने वाली है और ये बसें प्रारंभ हो गई है और बच्चे जो है इन बसों के माध्यम से स्कूल आना प्रारंभ हुई है।
मध्य प्रदेश सरकार का स्कूल शिक्षा विभाग अब निजी स्कूलों की तर्ज पर काम कर रहा है। मध्य प्रदेश सरकार ने सीएम राइज स्कूल खोले हैं और इन्हें निजी स्कूल की तरह ही तैयार किया गया है ताकि बच्चों को यहाँ ऐसी शिक्षा मिल सके जो निजी स्कूलों में मिलती है। इसके अलावा एक नई शुरुआत की गई है। अब बच्चों को, जो सीएम राइज स्कूल के बच्चे हैं, उनको बस की सुविधा भी दी गई है। यहाँ बच्चे अब जो है स्कूल आना और जाना बस के माध्यम से भी कर सकेंगे। सबसे पहले तो बच्चों से ही जानते हैं कि उनको किस तरह की सुविधा मिल रही है और वो क्या कुछ कहेंगे। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सुरभि वर्मा है। पहले हम पैदल आते थे, लेकिन अब मुख्यमंत्री द्वारा हमें बस उपलब्ध कराई गई है। तो पहले मतलब पैदल आना पड़ता था या गाड़ी से या घर से कोई भी भाई बहन या मम्मी पापा कोई भी छोड़ने आते थे।
मेरा नाम कुमकुम पटेल है। मुझे भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। पहले मैं बहुत दूर से आया करती थी और बैगों में काफ़ी वज़न भी होता था और समय भी काफ़ी लगता था। तो अब बस है तो अब जो है हमारा।
उज्जैन में बाबा महाकाल के दर्शन के लिए एक ऐसी भक्त पहुंची जिसकी लंबाई देखकर हर कोई हैरान रह गया। बास्केटबॉल के खिलाड़ी पूनम चतुर्वेदी बाबा महाकाल के दर्शन के लिए पहुंची थी। इनकी लंबाई 6 फीट 10 इंच है। पूनम भारत ही नहीं एशिया की सबसे लंबी लड़की बताई जाती है।